असलाम अलेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू हैथर टेक, आज किस एपिसोड में मैं आपको दुनियो में मौझूद सबसे एडवांस ट्रक्स के बारे में बताने जा रहा हूँ, सो लेट्स बिगिन नमबर सेवन, मस्रिडीज बेंज अर्बन एट्रक्ट, तो सो मस्रिडीज कमपनी ने ये ट्रक्ट 2017 में लाँच किया था, जब इसका कॉंसेप्ट शो करवाया गया, तो इमिचेटली कमपनी को ओर्डर्स आना शुरू हो गए, बहुत साथा ओर्डर्स होने की वज़ा से, के मताबिक, मस्रिडीज कमपनी 2020 तक ये अर्बन एट्रक मार्केट में ले आएगी, इसकी मैस प्रोडक्शन अल्रेडी शुरू हो चुकी है, ये एक एलेक्ट्रिकल ट्रक है, और ये दुनिया का पहला हैवी ड्यूटी ट्रक होगा, जो कि मार्केट में लाँच होगा, इस ट्रक एक बड़े रीजन में इनर ट्रांसपोर्ट के लिए बेस्ट रहेगा, इसके लावा शेहर के अंदर लोड्स को ट्रांसफर करना चीप और कोई खो जाएगा, इसे चार्च करने में तीन घंटे का वक्त लगता है, ये ट्रक सच में ट्रांसपोर्टेशन वर्ड में साबत होगा, नमबर 6, XOS ट्रक 81, दोसो आप सब को पता होगा कि मार्केट में इलेक्टरोनिक ट्रक्स आ चुके हैं, और अब मार्केट में इनकी काफी डिमांड है, डिमांड होने की वज़ा से मार्केट में अब ऐसी कंपनी भी आ चुकी हैं, जो ऐसे ट्रक्स बनाती है, यह जो अमेजिंग ट्रक्स आप देख रही हैं, इसे एक लास एंगलेस बेस्ट कंपनी, SOS ट्रक्स ने डिवैल्प किया है, यह एक छोटी और नई कंपनी है, लेकिन इन्होंने इस ट्रक को बना कर कमाल कर दिया है, आप बिलीव नहीं करेंगे कि इस ट्रक को एक दफा चा कर सकता है, यह वहीकल इन्वार्मेंटली फ्रेंडली है, इसका डिसाइन फ्यूचरिस्टिक बनाया गया है, जिससे यह और भी ज़्यदा कूल लगता है, डिवैलपर्स के मताबिक इसका इंजन एक नॉर्मल डीजल इंजन से भी 30% ज़्यदा अनरजी प्रोड्यूस करता ह इस ट्रक की मदद से पलूशन पैदा नहीं होगी और इसका डिसाइन ऐसा बनाया गया है, कि यह आम ट्रक की निस्बत 60% कम मैंटेनस मांगेगा, इसका इंजन 700 होर्सपावर की दाकत रखता है, यह ट्रक रियली इंक्रेडिबल है, नमबर फाइफ निकोला टू, दोस्तों की दुनिया को हैरान कर दिया, निकोला टू, एक फ्यूचरिस्टिक ट्रक है, इसका सबसे एडवांस फीचर, इसका हाइडरो पावर यूनेट है, यह ए, एक्सल एलेक्टरिक ट्राइफ पर काम करता है, जो कि ट्रांसमिशन, मोटर और एलेक्टरोनिक्स को कमबाइन करता ह इसकी एलेक्टरोनिक मोटर को हाइडरो फ्यूल सेल से पावर मिलती है, हाइडरोजन और ऑक्सीजन के रियक्शन से एलेक्टरिक सिटी पैता होती है, जो कि मोटर को पावर देती है, और बैटरीस को भी साथ-साथ चार्ज करती है, इसका पावर यूनेट और सेल दोनों को separately develop किया गया है इसका engine 1000 horsepower की ताकत रखता है एक दफ़ा चार्ज करने के बाद इसे 1200 km तक लगतार चलाया जा सकता है आप बिलीव नहीं करेंगे कि इसकी बैटरीस को fully चार्ज होने में सिर्फ 15 मिनट का वक्त लगता है इससे आप अंदाजा लगा सकते है कि ये टरक टेकनिकली कितना advance है ये वाके ही में कमाल है नमबर 4, Kenworth T680 दूसरो ये जो टरकाप देख रहे हैं ये दुनिया के टॉप 10 लगजरी और comfortable टरक्स में से एक है इसे एक American company Kenworth Aero Dynamic ने develop किया है इस टरक की mass production 2014 में शुरू की गए थी मारगेट में आने के बाद ये model बहुत ही popular हुआ खास करके professional drivers इस टरक के बहुत बड़े फैन है खास करके America के अंदर ये टरक अभी भी बहुत famous है इसका cabin white color का बनाया गया है जिसमें driver घर से भी ज्यादा comfort में आराम कर सकता है इसकी driving seat के पीछे एक refrigerator भी लगाया गया है इसके इलावा समान रखने के लिए cabinet और कई units भी बनाया गये है इसके इलावा इसमें alarm clock lightning, heater और air condition को control करने के लिए पूरा सिस्टम मौचूद है cabin के अंदर एक 28 inch LED भी लगाई गयी है जिसमें driver movies वगईरा देख सकता है इसके लबा एक folding table भी इसमें लगाया गया है जिस पर खाना रखकर खाया जा सकता है इसका पूरा सिस्टम air dynamic है ये ट्रक पांचोदस होर्स पावर की ढाकत रखता है इसका cabin aluminium से बनाया गया है और seats leather की बनी हुई है इस truck का weight बिलकुल light है और ये highly resistant है ये truck really बहुत कूल है नमबर 3 star ship 200 developers के मताबिक इस truck को बनाने में बहुत लंपा अर्सा लगा है इसे बनाने वालों ने इस पर इतनी ही मैनत की है जो किसी luxury sports car को बनाने वाले developer इसे aero dynamic बनाने में करते हैं इन्होंने इस truck की twin proof energy efficiency पर बहुत ही ज़्यदा मेहनत की है इस truck पर लगातार 18,000 घंटे काम करके इसे ऐसी जबरदस लुक दी गई है इतना लंपा अर्सा काम करने के बाद आखर इन्होंने ये unbelievable star ship त्यार कर लिया ये किसी आम truck से डाईगुना ज़्यदा efficient है इसका exterior दुनिया के हर ट्रक से different और unique है इसका cabin carbon fiber से बनाया गया है देखने में ये किसी modern high speed train की तरह लगता है दूर से देखने से ऐसा लगेगा जैसे कोई train road पर आ रही हो आप believe नहीं करेंगी कि इस truck के electronic system को power solar panel की मदद से मिलती है इसके रूफ पर solar plates लगाई गई है जो कि इसके electrical system को run करती है और इसके engine को power डीजल से मिलती है इसके engine में 400 horsepower की ताकत मौझूद है इसके लावा इस truck में दो wheels की बजाए एक ही चोड़ा tire fit किया गया है इसकी मदद से ये और पी ज़्यादा resistant होता है ये truck really incredible है नमबर टू वेव दोस्तों आपने पहले कभी ऐसा unusual truck नहीं देखा होगा इस truck में driver एक अलगी driving experience फील करेगा इसकी shape भी एक train जैसी बनाई गई है इस truck में driving seat को side पर नहीं बलके बिल्कुल दरम्यान में लगाया गया है इस unusual vehicle को walmart ने develop किया है इसमें high advance functional system लगाये गए है company के मताबिक walmart 6000 से ज़्यादा गाड़ियां transportation के लिए यूज करती है और ये brand अपनी efficiency को improve करना चाता है ये truck फिलहाल एक concept है और इस vehicle को 20% more efficient बनाया गया है अगर ये concept successful रहा तो इस तरह के walmart ट्रक जल्दी आपको रोड पर नज़र आएंगे नमबर वन man TGX तो सो ये जो truck आप देख रहे हैं ये दुनिया के सबसे cool trucks में से एक है इसकी shape बिल्कुल flat है और इसे man S.E. ने develop किया है इस truck में fuel efficiency, reliability और economy सब को improve किया गया है manufacturer's ने इसके frame पर खास करके तवचा दी है इसके frame को fine steel से बनाया गया है इसकी वज़ा से इसका वज़न बहुत ही light हो गया है जिससे ये और भी ज़दा durable बन गया है इसमें ऐसा cabin लगाया गया है जो कि customize है और इसमें driver की comfort का खास ख्याल रखा गया है cabin के अंदर rest करने के लिए luxury space मौजूद है इसके लवा इसके बाहर camera भी लगाया गया है जिसकी footage driver अंदर लगी screen में देख सकता है ये camera night vision होता है ये अंदर से 2 meter लंबा है और इसमें storage unit बनाये गये है ताकि driver को maximum सहुलिया दी जा सके इसके लवा इसमें build-in GPS और cruise control भी मौजूद है इसे जिस speed पर lock कर दिया जाए ये automatically चलता रहता है और driver relax कर सकता है इसके लवा इसकी fuel efficiency को भी बहुत improve किया गया है ये truck सच में कमाल है अगर वीडियो पसंद आए तो like जरूर करें और Heather Tech को subscribe करें ताकि आपको इसी तरह की वीडियो देखने को मिलती रहें आज के लिए इतना ही दोस्तों नेक्स वीडियो तक के लिए अलाहाफिस